हेलो एवरीवन, तो आज हम स्टार्ट करेंगे, कंटिन्यू करेंगे अपने चैप्टर को जो हमने कल स्टार्ट किया था, DELHI sultans class seventh NCERT। तो हमने देखा कौन-कौन से रूलर्स हैं उनके बारे में हमने देखा, ठीक है, जिनके बारे में हमने यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर कोई स्टार्ट करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। Uh, from garrison town to empire, the expansion of the DELHI Sultanate. In the early thirteen century the control of the DELHI sultans rarely went beyond heavily fortified towns occupied by garrisons. Okay, the Sultan seldom controlled the hinterland of the cities and were therefore dependent upon trade, tribute or plunder for supplies. तो थर्टीन सेंचुरी में देखो क्या कहना चाह रहा है कि थर्टीन सेंचुरी में, अ, ये लोग क्या करते थे, बस, अ, गैरिसन मीन्स क्या होता है, जो उनके यूनिट होती है, किनकी, सोल्जर्स की यूनिट, ठीक है, इन्फेंट्री, अ, सोल्जर्स की जो यूनिट है उसको आप कह सकते हो। तो <coughs> सॉरी, तो ये क्या करते थे, बस उतना ही इनका <clears throat> काम रहता था कि उनके लिए फोर्ट बना दिए, ठीक है, तो इतना ही इनका काम था ज़्यादातर, और उससे ज़्यादा ही इनका काम रहता नहीं था। और उसके बाद इस वजह से अपना ए-, एक्सपेंशन तो ये कर लेते थे एम्पायर का, लेकिन उसको संभालना बड़ा मुश्किल हो जाता था, क्योंकि इनका ज़्यादातर जो कंट्रोल था वो सिर्फ फोर्टिफाई, फोर्ट करने, फोर्ट बनाने में, फोर्टिफाई करने में, इसी में ही रहते थे, ठीक है। अब उनको जो ज़्यादा इनिशियल जो उनके लिए होता था, स्पेशली, हम कह सकते हैं जैसे ट्रेड है, ट्रिब्यूट है, प्लंडर फॉर सप्लाईज है, बेसिकली ये अपने लाइवलीहुड के लिए सिर्फ किस पे डिपेंड रहते थे, आपका टैक्स लेना या फिर लूटना, इस तरह की चीज़ें करते थे। Hinterland, hinterland mean the land adjacent to city और port that supply it with goods and services. Controlling garrison towns in distant Bengal and Sindh from Delhi was extremely difficult. Rebellion, war, even had bad weather could snap fragile communication routes. Delhi's authority was also challenged by Mongols' invasion from Afghanistan and by governors who rebelled at any sign of the Sultan's weakness. The Sultanate barely survived these challenges. Its expansion occurred during the reigns of Ghiyasuddin Balban, Alauddin Khilji and Muhammad Tughlaq. तो बेसिकली होता क्या था कि ये जो फोर्टिफाइड करते, जो गैरिसन होते थे, ठीक है, जो गैरिसन टाउन होते थे जहाँ सोल्जर्स रहते थे, इनको कंट्रोल कर पाना बहुत टफ था, क्योंकि ये ऑब्वियस था, बॉर्डर्स में रहते थे और इतना बड़ा इन्होंने एम्पायर बना दिया था कि उसको कंट्रोल कर पाना काफ़ी टफ हो गया था। और इवन बैड वेदर में उनसे जो रेयरली जो वो होते थे कम्युनिकेशन के सोर्सेज होते थे, वो भी टूट जाते थे, ठीक है। और ऊपर से जो अलग अलग आपके मंगोल इन्वेजन हुए Afghanistan from Afghanistan by governor who rebelled at any sign of the sultan weakness. जैसे ही पता चला कि कोई सुल्तान कमज़ोर हो गया है, उस वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, तो बस तुरंत उस टाइम पे इन्वेजन होते रहते थे। आप देखेंगे कितने इन्वेजन यहाँ पर हुए। और आ, इनका जो बेसिक एक्सपेंशन है कम इनका दिल्ली सल्तनत का, वो भी गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के टाइम पे ही हुआ है। तो होता क्या था बेसिकली, अब इसको एक फिनोमिना ये समझो कि बहुत बड़ा आपका एक्सपेंशन हो गया है एम्परर का। अब यहाँ पर को रूलर है, यहाँ तक पहुँच, यहाँ को कंट्रोल कर पाना टफ है। उसने फोर्टिफाइड तो कर दिया लेकिन कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा अब ऊपर से जो छोटे मोटे इन्वेजन बाहर से होते हैं, बार बार होने में जैसी लगा कि कंट्रोल कम हो गया है, कंट्रोल वीक हो गया है सेंटर पे, तो ऑब्वियस है कि क्या होना है, इन्वेजन होना है। तो ऐसा ही अगर हम इन्वेजन, मंगोल इन्वेजन की अगर हम बात करें यहाँ पर को, तो अलाउद्दीन खिलजी याद रखेंगे, अलाउद्दीन खिलजी के ही टाइम पे सबसे पहले मंगोल इन्वेजन हुआ। किसके टाइम पे? अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी बात आई है तो हम इसकी बात कर लेते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे पहला मंगोल इन्वेजन हुआ twelve hundred nineteen seven ninety seven, twelve hundred ninety eight, ninety seven, ninety eight के टाइम पे। फिर सेकेंड मंगोल इन्वेजन हुआ, थर्ड हुआ, फोर्थ हुआ, फिफ्थ हुआ, सिक्स्थ हुआ। तो काफ़ी सारे मंगोल इन्वेजन अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे हुए हैं। अगर काउंट ही करके बताएं तो सिक्स इन्वेजन हम कह सकते हैं, ठीक है। Twelve hundred ninety seven, ninety eight, second ninety nine पे, ओके, थर्ड और ninety nine, end of the ninety nine, twelve ninety nine, fourth thirteen hundred three पे, okay, fifth thirteen o five पे, सिक्स्थ थर्टीन ओ सिक्स पे। तो ऐसे मंगोल इन्वेजन बहुत सारे हुए। तो फिर बात करें अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे ही सबसे पहले साउथ को जीतना शुरू किया, ठीक है। अभी तक का कोई ऐसा रूलर नहीं था जिसने साउथ को डिफीट किया हो, ठीक है। तो पहला दिल्ली सल्तनत का जो फर्स्ट रूलर था वो अलाउद्दीन खिलजी ही था जिसने साउथ को डिफीट किया, ठीक है। और उसने शुरुआत भी करी आपकी देवगिरी से, ओके। देवगिरी अगर हम इसको एग्जैक्ट यहाँ पर को बताएं तो अभी मैप में आपको मैं यहाँ पर दिखा दूंगा कि देवगिरी अप्रोक्सीमेटली कहाँ पर को है, ठीक है।
आप नाम याद रखेंगे। अभी जैसे यहाँ पर कोई मैप दिखता है तो मैं आपको मैप में दिखा दूँगा कि एग्जैक्ट देवगिरी आपका कहाँ पर है, ठीक है। तो ये थी थोड़ा सा factual knowledge. Okay, the first set of campaign along the intern-, internal frontier of the Sultanate aimed at consolidating the hinterlands of the garrison towns. During these campaign, forests were cleared at, in the Ganga Yamuna Doab and hunter-gatherers gatherers and pastorals, pastoralists expelled from their habitat. These lands were given to peasants and agriculture was encouraged. New fortresses and towns were established to protect the trade routes and to promote regional trade. तो अगर बात करें कि स-, जो सल्तनत का जो इंटरनल बाउंड्री थी वहाँ पर को जो भी कैंपेन चले, वो उन कैंपेन में इनका मेन था कि जो गैरिसन सिटीज़ हैं उनको स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, और जो गंगा यमुना दोआब था, ठीक है, उसको इन्होंने क्लियर किया, वहाँ के जो जंगल थे उनको सब साफ किया, ठीक है, जितने भी आपके हंटर गैदरर्स थे उनको वहाँ से हटाया, ठीक है, और जो लैंड था वो पीजेंट्स को दिया, ठीक है, ताकि एग्रीकल्चर अच्छा हो सके, देन रूट अच्छे बनाए, ठीक है, और नए नए फोर्ट बनाए, नए नए सिटीज़ बनाए। तो ये बेसिकली उनका काम था, ठीक है। इस बात को समझना कि वहाँ पर को दिल्ली सल्तनत के जो भी रूलर्स थे उन्होंने काम क्या किया। उन्होंने पहले तो गैरिसन टाउन्स को स्ट्रॉन्ग बनाया, उसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए उन्होंने गंगा यमुना जो दोआब है, ठीक है, दोआब मीन्स, अ, दो रिवर के बीच का जो हिस्सा है आप उसको दोआब कह सकते हैं, ठीक है। तो गंगा यमुना दोआब, गंगा यमुना दोआब, इसमें जो, जो जंगल थे इनको इन्होंने साफ किया, ठीक है, और जितने भी हंटर गैदरर्स थे, पेस्टोलिस्ट थे, उनको वहाँ से हटाया, और जितनी भी एग्रीकल लैंड थी उनको पीजेंट्स को दिया ताकि एग्रीकल्चर अच्छा हो सके, एग्रीकल्चर को प्रमोट किया बेसिकली, और जो ट्रेड रूट्स थे उनको सही बनाया, उनको सेफ्टी दी गई ताकि अच्छा इकोनॉमी बढ़ सके, और नए नए फोर्ट बनाए, नए नए सिटीज़ बनाए, टाउन्स बनाए। बात करें सेकेंड एक्सपेंशन की, तो ये फिर तो फर्स्ट एक फर्स्ट एक्सपेंशन आप कह सकते हो। Second expansion occurred along the external frontier of the Sultanate. Military expedition into southern India started during the reign of Alauddin Khilji and culminated with Muhammad Tughlaq. In their campaign, Sultanate armies captured elephants, horses and slaves and carried away precious metals. और सेकंड में हमने बात करें तो इनका काम था कि अब जब, जब इंटरनल का काम हो गया है तो अब क्या करेंगे, एक्सटर्नल, ठीक है। तो एक्सटर्नल का काम कैसे करें, इन्होंने एक्सटर्नल एक्सपेंशन के लिए क्या किया कि अब इन्होंने शुरू करना स्टार्ट किया अपना एम्परर को एक्सपेंड करना शुरू किया। तो सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने साउथ को एम किया, उसमें देवगिरी मैंने आपको बताया, ठीक है। और मोहम्मद तुगलक के टाइम पे जाते जाते ये अपने एक्सट्रीम लेवल पे पहुँच गया था। ओके, और वहाँ जाते थे, अब अब ऑब्वियस है लड़ाई करेंगे। देखो एम क्या है, एम यहाँ पर को है अपने गैरिसन टाउन को स्ट्रॉन्ग रखना है, बाहर से होने वाले इन्वेजन्स को रोकना है। ऑल दो इन्वेजन्स तो होने ही है, ठीक है, जैसी सुल्तान की पोजीशन वीक पड़ेगी तो इन्वेजन तो होने हैं, लेकिन स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए क्या करेंगे? ऑब्वियस है इंटरनल बाउंड्री को पहले सिक्योर कर लिया, अब एक्सटर्नल के लिए देख रहे हैं तो एक्सटर्नल अपने एरिया को एक्सपेंड कर रहे हैं। अब एक्सपेंड करेंगे तो उसमें फ़ायदा क्या है? जब इन देखो एक्सपेंड करने का जो बेनिफिट है वो इंटरनल के लिए ही है, क्योंकि जब वो वॉर करेंगे, बैटल होगा, तो ऑब्वियस है काफ़ी सारा उनको मीन्स प्रीशियस मेटल्स मिलेंगे, एलिफेंट्स मिलेंगे, हॉर्सेस मिलेंगे, स्लेव्स मिलेंगे। तो इससे क्या होना है, अपना इंटरनल जो बॉर्डर है, इंटरनल फ्रंटियर है, उसी को स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प मिलेगी। Okay, by the end of Muhammad Tughlaq's reign, 150 years after somewhat humble beginnings, the armies of Delhi Sultanate had marched across a large part of the subcontinent. They had defeated rival armies and seized cities. The Sultanate collected taxes from the peasantry and dispensed justice in its realm. But how complete effect and effective was its control over such a vast territory? अब अगर हम स्टार्टिंग करें, ठीक है, तो जो स्टार्टिंग थी दिल्ली सल्तनत की काफ़ी वीक थी, ठीक है। उस टाइम पे उनका बहुत अच्छा कंट्रोल तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन धीरे धीरे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे, फिर मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया, बहुत अच्छा कंट्रोल हुआ अलाउद्दीन खिलजी के टाइम की। तो मार्केट जो कंट्रोल थी उसको भी बहुत ज़्यादा, उसकी भी बहुत तारीफ़ होती है, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे, मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे, ऑल्दो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आई, ठीक है। फिरोज़ शाह तुगलक के टाइम पे फिर चीज़ें थोड़ा सा नॉर्मल थी, लेकिन हम ये कहेंगे कि शुरुआत तो वीक थी, लेकिन फिर आफ्टर 150 इयर्स मोहम्मद तुगलक की बात करें तो उसने एक बहुत बड़े वास्ट टेरिटरी पे अपना कब्जा कर लिया था। ओके, और बिल्कुल सबको डिफीट करके पूरा बहुत बड़ी वास्ट टेरिटरी को अपने अंडर ले लिया था। अब यहाँ पर कोई था कि वो जितने भी आपके पीजेंट्स थे उनके टैक्स लेते थे, टैक्स कलेक्ट करते थे। अब मेन ये है कि इतने बड़े एरिया में अगर उनका कंट्रोल हो गया था तो ये कितना इफ़ेक्टिव था, ये भी यहाँ पर को देखने वाली बात होगी, ठीक है।
अगर आप देखें तो ये साउथ इन्वेजन दिखा रहा है कि कितने जो उनके साउथ वो थे, कैंपेन थे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, दिल्ली से ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी नाइन, फिर यहाँ पर को आप ये देवगिरी, ठीक है, महाराष्ट्र वाला हिस्सा है, ठीक है। सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने फर्स्ट जो साउथ इन्वेजन था, इस बात को हम याद रखेंगे, फर्स्ट जो साउथ इन्वेजन था in the time period of Delhi Sultanate, it was started by Alauddin Khilji. Okay, तो यहाँ पर को आप देख सकते हैं ये इसने दिखा रखा है कि कब कब इन्वेजन हुआ है, ठीक है। और लास्ट में आप देख सकते हैं कि पूरा इतनी बड़ी टेरिटरी पे अगर आपका कब्जा है, आपने इसको सिक्योर कर लिया है, तो इसको कितना इफेक्टिव आप कर पा रहे हैं, ठीक है, इसको कंट्रोल कितना कर पा रहे हैं, ये भी देखने वाली बात थी। यहाँ पर एक फिगर दिया हुआ है, figure 2, Quwwat al Islam mosque, okay, masjid and minaret built during the last decade of the 12th century. This was the congregational mosque of the first city built by the Delhi Sultans, described in the chronicles as Delhi Kona, the old city. The mosque was enlarged by Iltutmish and Alauddin Khilji. The minar was built by two sultans, Qutubuddin Aibak and Iltutmish. तो ये आपको यहाँ पर को एक तरह का फैक्चुअल नॉलेज भी कह सकते हैं, तो आप इस बात को याद भी रखेंगे। Okay, then Begumpuri mosque built in the region of Muhammad Tughlaq was the main mosque of Jahanpanah, the sanctuary of the world, his new capital in Delhi. The masjid. A mosque is called a masjid in Arabic, literally a place where a Muslim prostrates in reverence to Allah. In a congregational mosque, Masjid e Jami or Jama Masjid, Muslims read their prayers, namaz, together. Members of the congregation choose to most respected learned male as their leader, Imam, for the rituals of the of prayer. He also deliver delivers the sermon, means khutbah, during the Friday prayer. During prayer, Muslims stand facing Makkah. In India, this is to the west. This is called Qibla. The Delhi Sultans built several mosques in cities all over the subcontinent. These demonstrated their claims to be protectors of Islam and Muslims. Mosques also helped create the sense of a community of believers who shared a belief system and a code of conduct. It was necessary to reinforce this idea of a community because Muslims came from a variety of backgrounds. तो होता क्या था, आ, मस्जिद, ये मॉस्क्यू एक अरबी वर्ड है, ठीक है, जिसका आ, जो मीन है, वो मीनिंग क्या है कि ऐसा प्लेस जहाँ पर को जो मुस्लिम हैं वो अल्लाह की प्रेयर करते हैं, ठीक है, और उसको बेसिकली हम जामा मस्जिद कहते हैं या मस्जिद जामी कहते हैं, ठीक है, जहाँ पर वो सब एक साथ कलेक्ट होके सब एक साथ बैठ के वहाँ पे क्या कहते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। ओके, तो बेसिकली होता क्या है कि नमाज़ की जो ये प्रोसेस होती है, इसके लिए एक सबसे जो बहुत रिस्पेक्टेबल जो पर्सन होता है मेल, उसको इमाम या फिर लीडर चुन लिया जाता है, उसको हम वो लीडर इलेक्ट कर लेते हैं। और जिस दिन और फ्राइडे के दिन की जो नमाज़ होती है उस दिन ये लोग क्या करते हैं, एक खुतबा, बेसिकली इसको आप कह सकते हो कि रिलीजियस एक तरह का रिलीजियस्टिक व्यूज़ उस दिन डिलीवर होते हैं, ठीक है, उसको खुतबा कहते हैं। खुतबा क्या है, बेसिकली एक रिलीजन से रिलेटेड जो बातें हैं उस दिन वो बताई जाती हैं, और बताता कौन है, इमाम, जिसको वही लोग जो जो सारे मुस्लिम्स हैं वो उसको इलेक्ट करते हैं। और फिर वो हर फ्राइडे की नमाज़ के दिन क्या करता है, जिस दिन फ्राइडे की प्रेयर के दिन खुतबा पढ़ता है। खुतबा पढ़ता है कहने का मतलब रिलीजियस्टिक जो थॉट्स हैं उनको एक्सप्लेन करता है, उसको एक्सप्लेन करता है। और जो जिस टाइम पे प्रेयर इनकी होती है उसको नमाज ही कहते हैं, ठीक है, नमाज कहते हैं। उस समय पर जो भी मुस्लिम्स हैं, ठीक है, वो सब कहाँ को फेस करके खड़े रहते हैं, मक्का की तरफ। अब मक्का कहाँ है, मक्का इंडिया के अकॉर्डिंग अगर रिस्पेक्ट में देखें तो ये वेस्ट में है, ठीक है। और जो ये डायरेक्शन है मक्का की, इसको किबला कहते हैं। क्या कहते हैं, किबला, Q I B L A. Okay, अब दिल्ली के जो सल्तनत थे, ठीक है, जो सुल्तान थे दिल्ली के, इन्होंने इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बहुत सारी सिटीज़ में मॉस्क्यू बिल्ड कराए, ठीक है, बनवाए। ओके, आप देख सकते हैं मोट की मस्जिद, मोट की मस्जिद built in the region of Sikandar Lodi by his minister. Okay, Alauddin Khilji को याद रखना, इस, उसको सिकंदर सेकेंड कि उसने अपने आप को एक मतलब कह सकते हो उसका एक टाइटल है सिकंदर सेकंड या सिकंदर ए सानी, तो इस टाइटल को भी आप याद रखेंगे, सिकंदर ए सानी या फिर सिकंदर सेकंड, क्योंकि उसका भी जो अलेक्जेंडर है ना, सॉरी अलेक्जेंडर सेकंड कहेंगे आपके अकॉर्डिंग, तो अलेक्जेंडर सेकंड इसलिए कहते हैं क्योंकि उसका भी आ, मन था पूरी दुनिया को डिफीट करने का, सब पूरी दुनिया को जीतने का, तो इसलिए भी उसको हालांकि हो नहीं पाया, लेकिन उसको भी कुछ रीजंस रहे, तो इस वजह से उसको भी अलेक्जेंडर सेकंड या फिर सिकंदर सेकंड का टाइटल दिया जाता है। ओके, तो मोट की मस्जिद सिकंदर लोदी के टाइम पे बनी थी।
Mosque of Jamali Kamli built in the late fifteen fifteen twenties obvious है, लोधी के समय पे ही होगा क्योंकि फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स ये उनका ही टाइम पीरियड है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था ये टॉपिक हमने जो देखा गैरिसन टाउन, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे, ठीक है, खिलजी और तुगलक का कुछ उसमें एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आप लोगों को बताऊंगा। ओके, तो अभी के लिए इतना देखते हैं इसको। Thank you.